ॐ नमः शिवाय। हम लोग भारत में रहते हैं और हमारे जो भारत में संस्कृति और सभ्यता है, इसमें प्राचीन काल से तिलक लगाने की जो प्रथा है ये चलती आ रही है। कोई भी त्यौहार हो या कोई भी मिलन हो या कोई भी किसी प्रकार का संगठन हो, हिंदू धर्म में तिलक लगाना अनिवार्य होता है, चाहे वो कोई भी त्यौहार हो या फिर कोई भी खुशी का माहौल हो। और तिलक लगाना बहुत ही सरल है और हर हिंदू लगभग लगभग तिलक लगाना जानता है। तो आज का जो हमारा विषय है वो तिलक से ही है और आज मैं आपको बताऊंगा तिलक लगाकर कैसे अपने मनचाहे प्रेमी या प्रेमिका को आप वशीभूत कर सकते हैं और अपना जीवन और भी अच्छा उनके साथ व्यतीत कर सकते हैं या फिर अपने लाइफ को, अपने जीवन को और भी अच्छा बना सकते हैं। लेकिन आपको ध्यान रखना होगा, तिलक से जो vashikaran है वो दो प्रकार के होते हैं। पहला vashikaran वो है जो सामग्री में ही आपको कुछ मिलाया जाता है या किसी प्रकार की सामग्री बनाई जाती है और उस सामग्री का तिलक लगा दिया जाए तो इंसान वशीभूत हो जाता है। और दूसरा जो vashikaran होता है वो कुछ इस प्रकार है। <clears throat> आपको ये करना है, इस जो मैं अभी मंत्र देने जा रहा हूँ इसको आपको बहुत ही ध्यान से सुनना है। ओम नमो आदेश गुरु को, राजा मोहु प्रजा मोहु, मोहु ब्राह्मण बनिया, हनुमंत ब्राह्मण बनिया, हनुमंत रूप में जगत मोहु, तो रामचंद्र परिमणिया, गुरु की शक्ति मेरी भक्ति, फूरो मंत्र ईश्वरीय वाचा। ये मंत्र आपको जाप करना है। शनिवार के दिन हनुमान जी की जो प्रतिमा होती है उसको पूजन करना है और मूर्ति को सिंदूर का चोला चढ़ाना है, यानी कि सिंदूर लगाना है। पूरा जब सिंदूर लग जाए अच्छी तरह से पूरे निष्ठा भाव से, उसके बाद एक माला ये मंत्र जाप करना है जो मैंने अभी आपको बताया। यह जाप 21 दिन तक चलना चाहिए, मतलब 21 दिन तक आपको करना है ये, एक भी दिन बीच में मिस नहीं होना चाहिए। और जब भी आवश्यकता हो या आपको लगे, इस मंत्र को आपको जाप करते हुए चौराहे पे जाना है। चौराहे पे जाके वहाँ से आपको मिट्टी उठानी है। चौराहे पे आपको बालू यानी कि बालू मिट्टी मिलेगी, जो चौराहे पे मिट्टी होती है, जो मतलब सूखी मिट्टी होती है जो हवा के साथ उड़ जाती है, उसको बालू मिट्टी कहा जाता है। तो आपको चौराहे की बालू मिट्टी लगा जो उठानी है थोड़ी सी, और उसको अपना तिलक लगाना है पहले खुद के। यहाँ पे खुद को तिलक लगाना है, उनको तिलक नहीं लगाना है। खुद को तिलक लगाएं। खुद को तिलक लगाकर उस व्यक्ति के पास जाना है जिसको आप वशीभूत करना चाहते हैं। ये बहुत ही प्रचंड टीका vashikaran है, इसको आप एक बार करिए और इसका रिज़ल्ट इतना गजब का आता है कि मैं आपको बता नहीं सकता, क्योंकि ये आजमाया हुआ है, इसमें कोई भी दो राय की बात नहीं है। अगर आप निष्ठा भाव से सही तरीके से ये करते हैं, यानी कि एक भी त्रुटि नहीं होती है तो ये सौ प्रतिशत काम करता है। और सबसे बड़ी बात यह है कि इसमें देर नहीं लगती, ये बहुत ही जल्दी काम करता है। बट आपको पहले 21 दिन तक यानी कि एक महीना मान लीजिए आपको जाप करना पड़ेगा और नित्य जाप करना पड़ेगा पूरी श्रद्धा भाव से। अगर आपने जाप कर लिया सही तरीके से तो समझो आपका vashikaran जो है वो पूरी तरह से सफल होगा। और मैं आपको हमेशा कहता हूँ, अभी भी कहता हूँ कि किसी की ज़िंदगी बर्बाद करने के लिए vashikaran ना करें। और मैं बस यही अंत में कहना चाहूँगा कि हमारी वीडियो को जितना हो सके शेयर कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट सेक्शन में आप हमें बताइए कि वीडियो कैसी लगी और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। जितना हो सके इस वीडियो को शेयर कीजिए ताकि दूसरों की सहायता हो सके, आपकी वजह से किसी का भला हो सके, इससे अच्छी बात कोई नहीं। तो इसी तरह देखते रहिए Durlabh Samagri. मैं मिलूँगा आपको अपनी दूसरी नई वीडियो में, तब तक के लिए ओम नमः शिवाय।